नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आज सुबट आइंस में आप सभी का स्वागत है आपको सिदे लेचलाओ राजस्तान गंगा नगर से खबरों के सूत्रों के अनुसार आपको बताना चाहता हूँ कि रिमजिम के साथ आज बारिस हुई है या बारिस आप पिछले महने बारिस हुई थी और आज 26 सितंबा 2022 को मातरानी की अपार सक्ती नौरात्र के पहले ही दिन राजस्तान में रिमजिम के साथ बारिस देखी गई है या मौसम दोपार में बहुत ही अधिक तेज धूप और गर्मी होने से लेकिन तीन से चार बजे के उपरांत में रिमजिम के साथ बारिस हुई और मौसम ठंड़क बना रहा और जो धूर मिट्टी उड़ रहे थे वह सांती रहा वहें पर आपको बता दो कि राजस्थान में अधिक देर तक बारिस तो नहीं हुई लेकिन मौसम सुहाना और ठंड़क बन रहा और आपको बताते चलू राजस्थान में बहुत ही ना के बराबर बारिस होती है लेकिन मातरानी की किरपा है कि इस 2022 में अधिक बारिस भी दे देश, बिहार और दिल्ली जैसे अनेक सहरों में और राजधानियों में और राज्यों में यहां बारिस अधिक होती है वहीं पर राजस्थान की अधिबात करें तो यहां पर जो है नाम मात्र बारिस होती है क्योंकि यहां पर जो है रेतीला, रेगिस्तान और भी ऐसे हैं जो राजस्थान सूत्रों के हवाले से आपको बता रहा हूं आज नौरात्र का पहला दिन है मातारानी की अपार सक्ति बनी रहे और सभी देश वासियों को बारिस की जो भी हो वहांपर किसान भाईयों का फाइदा जरूर करवाएं यहां है राजस्थान की सुंदर नगरी आपक तेज धूप और गर्मी बनी रहती है तीन बजे के चार बजे के उपरांत में बारिस तो हुई है पानी भी आपको दिखा रहा हूं भरा है और यहां पानी जो है आज बारिस तीन चार बजे होने से बारिस का जो है आप बारिस भरी हुई पानी आप देख रहे हैं रास्तो गंगा नगर से देख रहे हैं सूत्रों के अनुसार आपको बताते चलता हूं कि आप खबर से बेखबर न रहें मौसम थोड़ा ठंडा पन है और आपको बता रहा हूं कि राजस्तान में बहुत ही ना के बराबर बारिश होती है लेकिन मातरानी की अपार सकती संत सनातन धर्म की परंपराओं के अंसार जो है बारिश होती है जैसा कि आपको बता दूँ यदि सावन का महिना आता है तो बोले नाज जी अपने भक्तों को जरू से जरूर जो है बारिश करते हैं तो वैसे ही आज मातरानी का दिन है पहला दिन है सभी देश्वासियों को हार्दी सूप कामना है नौरात्र का पहुंचे फिर हम आप से मिलेंगे जैंग तो आप से मिलें लिटेश्वासि वहाने कमाने दिलेख लेख ला नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और आइकॉन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेसं मिल जाए धन बात